श्रोताओं नमस्कार, स्वागत करते हैं आपका इस भेंट वार्ता में। आज हमारे साथ बातचीत करने के लिए डॉक्टर देवेंद्र ओझा हैं। आपसे हम एक मुख्तलिफ विषय के ऊपर बातचीत करना चाहेंगे क्योंकि कल सागर राइडिंग ग्रुप की तरफ से एक मोटर बाइक रैली का आयोजन किया जा रहा है जिसमें पुरुषों को लेकर के खासकर जो बीमारियां होती है मानसिक स्वास्थ्य से संबंधित और Prostate Cancer से संबंधित, उसको लेकर के जागरूकता फैलाने का प्रयास किया जाएगा। और इसमें बहुत सारे मोटर बाइक राइडर्स यानी कि मोटरसाइकिल सवार इसमें शामिल होंगे, जेंटलमैन जिसे कहते हैं आपकी भाषा में।
जी।
तो इसके बारे में हम और विस्तार से जानेंगे कि क्या पूरा कॉन्सेप्ट है, क्या पूरा उद्देश्य है इसका और क्यों इसे एक जेंटलमैन राइड कहते हैं और क्यों पुरुषों में खासकर मानसिक स्वास्थ्य और Prostate Cancer को लेकर के जागरूकता फैलाने के लिए ये रैली का आयोजन किया जा रहा है। तो डॉक्टर देवेंद्र ओझा जी हैं, आप डेंटल सर्जन हैं पेशे से, साथ ही साथ आप सेंट्रल राइडर्स सागर के आप जो है अध्यक्ष भी हैं। तो आपके द्वारा ये पूरा आयोजन किया जा रहा है, न सिर्फ सागर में बल्कि ये इंटरनेशनली अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे भी इसका आयोजन किया जाता है उसी दिन। तो इस पूरे इवेंट के बारे में, इस पूरे घटना के बारे में, इस पूरे अवेयरनेस रैली के बारे में हम आपसे सविस्तार बातचीत करेंगे। सबसे पहले डॉक्टर देवेंद्र ओझा जी, आपका हमारे स्टूडियो में पधारने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।
नमस्कार।
और हम ये जानना चाहेंगे क्या जागरूकता आप समाज में फैलाना चाहते हैं इस मोटर बाइक रैली के माध्यम से?
सबसे पहले तो मैं आपको इसकी शुरुआत के बारे में थोड़ी सी संक्षिप्त जानकारी दे दूँ।
जी।
सन 2012 में एक मिस्टर हवा है ऑस्ट्रेलिया में, तो उनने देखा कि पुरुषों में जो मानसिक स्वास्थ्य की समस्या है और जो पुरुषों में Prostate Cancer जो कि बहुत ही आम बीमारी है, भारत में ही लगभग आप देखें तो सालाना 10 लाख से ऊपर ऐसे मरीज सामने आते हैं, जिसके बारे में हम लोग उतने जागरूक नहीं हैं, हम लोगों को मालूम ही नहीं है। अभी जो हमारे श्रोता हैं उनमें से भी बहुत लोग शायद आज पहली बार जान रहे होंगे कि सालाना 10 लाख, 10 लाख बहुत बड़ी संख्या होती है।
जी।
तो इतने मरीज Prostate Cancer के हर साल वो सामने आते हैं। तो इसमें समय पर अगर Prostate Cancer की जाँच हो और उसका निदान हो तो ये पूर्ण रूप से इसका निदान संभव है। लेकिन तो ये सब जो बातें हैं, तो ये सोच के उनने एक कंसेप्ट निकाला, एक उनने सोचा कि इसको कैसे लोगों तक पहुँचाया जाए। तो पुरुषों में मोटरसाइकिल बहुत लोकप्रिय है और एक तरह से पौरुष का भी प्रतीक होता है मोटरसाइकिल। तो मोटरसाइकिल से उनने पुरुषों को जोड़ा और हर पुरुष के अंदर कहीं ना कहीं कोई एक कोमल भाव भी होता है। समाज उनसे बहुत सख्त होने की अपेक्षा करती है, लेकिन वो कहीं ना कहीं चाहे कितना भी दुर्दांत व्यक्ति हो, वो किसी ना किसी के लिए कुछ ना वो कोमलता तो होती है उसमें। तो उसी कोमलता को दिखाने के लिए कि एक पुरुष है, उसमें कोमल भाव भी है, तो इसलिए एक उनने इंटरनेशनल डिस्टिंग्विश्ड जेंटलमैन राइड, इसका उनने एक कंसेप्ट शुरू किया और 2012 में इसकी शुरुआत हुई। हर साल पूरे विश्व में एक साथ एक ही दिन वो एक ही तरह के गेटअप में, एक ही तरह के की पोशाक में, एक सभ्य पुरुष की तरह सारे जितने भी मोटरसाइकिल राइडर्स हैं, वो जो जो इससे जुड़े हुए हैं और जो जो इस राइड में भाग लेते हैं, वो एक जेंटलमैन की तरह इसमें वो भाग लेते हैं। और ये रैली जो है वो लोगों के बीच में, शहर में हर जगह से ये गुजरती है और उसमें लोगों के बीच में जागरूकता फैलाने का ये काम कर रही हैं। और सबसे बड़ी चीज है कि सागर में इस वर्ष पहली बार हम लोगों का जो ग्रुप है सेंट्रल राइडर्स सागर, तो हम लोग इसको पहली बार सागर में इसको होस्ट कर रहे हैं। सागर अभी तक सागर में ये रैली हुई नहीं थी, बाकी जगहों में इंदौर में या फिर भारत के बड़े शहरों में तो हो रही थी, सागर में ये पहली बार हो रही है जो कि कल ये जी।
जी, ये एक बड़ी बात है क्योंकि 2012 से ऑस्ट्रेलिया में जब शुरू किया गया, आपने बताया मिस्टर हवा, इन्होंने इसकी शुरुआत की और पुरुषों में जो खासकर मानसिक स्वास्थ्य से संबंधित समस्याएँ होती हैं और Prostate Cancer को लेकर के जागरूकता फैलाने के उद्देश्य से इस पूरे मोटर वाहन मोटर बाइक रैली का आयोजन किया जाता है। एक खास बात आपने जो बताई कि पुरुषों को खासकर एक सख्त शख्सियत का प्रतीक मान लिया जाता है और उनका जो एक भावनात्मक पक्ष होता है, कई सारे रोल उसके समाज में होते हैं, तो हम ये नजरअंदाज कर देते हैं कि वो भी उसके अंदर भी एक कोमल पक्ष कहीं है और वो भी कहीं ना कहीं मानसिक स्वास्थ्य या किसी बीमारी से ग्रसित हो सकता है।
जी। जी जी।
तो ये दो बीमारियाँ खासकर जो आपने चिन्हित करके बताई, इसको लेकर के समाज में एक जागरूकता उभारने के लिए प्रयास किया जाता है।
जी हाँ।
तो एक एक करके हम जानना चाहेंगे, सबसे पहले मानसिक स्वास्थ्य के बारे में, कैसे मतलब ये चीज एक सोची गई कि मानसिक स्वास्थ्य एक पुरुषों के भीतर एक समस्या कहीं ना कहीं है और ये साझा नहीं की जा रही है, इसको साझा करना और इसका निदान किया जाना बहुत आवश्यक है।
जी हाँ। हर साल आप देखें तो, और इधर बीते दिनों में खासतौर पे जब से कोविड हुआ तो कोविड के बाद से ये समस्या कहीं ज्यादा सामने आ रही है। और यहाँ तक कि सागर में भी जो हमारे मानसिक रोग विशेषज्ञ हैं वो भी इस चीज को साझा करते हैं हम लोगों से कि बहुत से मरीज जो है वो बढ़ गए हैं। तो इस कारण पुरुषों के मानसिक स्वास्थ्य की तरफ फिर लोगों का ध्यान भी कम जाता है, तो इसको अक्सर नजरअंदाज किया जाता है। तो पुरुषों में जो मानसिक स्वास्थ्य की समस्या है वो तो बहुत पुराने समय से चली आ रही है, अभी भी है। इसमें जागरूकता इस तरह से लाई जा सकती है कि उनका जो कोमल पक्ष है, उनसे जो एक अपेक्षा होती है कि वो अपनी जो कोमल भावनाएँ हैं वो उभार नहीं सकते। वो यहाँ तक कि अगर कोई पुरुष रोता है तो उसको भी कमजोरी का निशान माना जाता है कि वो कमजोर है, और उसे तो समाज मानता है कि वो कमजोर हो ही नहीं सकता, पुरुष को तो एकदम सशक्त होना चाहिए। तो इन कारणों से कई बार पुरुष अपने अंदर की जो भावनाएं हैं वो व्यक्त कर नहीं पाते हैं। तो हम लोग इस रैली के माध्यम से ये चीज से सब में संदेश देना चाहते हैं कि पुरुषों में कोमल भावनाएं होती हैं, आप उनको थोड़ा सा सम्मान, थोड़ा सा प्रेम उनके लिए भी आप बचा कर रखें, थोड़ा वो भी प्रेम के हकदार होते हैं।
जी, बीमारियां जो है वो लिंग देख करके, जेंडर देख करके नहीं आती हैं और हर व्यक्ति जो है समाज का हिस्सा है और समाज के जो तमाम झंझावत हैं उसको झेलता है, जूझता है, उससे उसको जूझते हुए आगे बढ़ता है।
सही बात है।
तो ये समस्याएं किसी को भी घेर सकती हैं और एक पुरुष को भी एक ह्यूमन बीइंग, एक इंसान के रूप में लिए जाने की जरूरत है।
जी,
और समस्याएं किसी के साथ भी हों, उसको पहचानना, उसका निदान करने से पहले उसको साझा करना बहुत जरूरी है, क्योंकि हम कई बार ऐसा होता है कि समस्याओं को साझा नहीं करते और ये कहा जाता है कि साझा करने से बहुत हद तक समस्याएं समाप्त होने की तरफ बढ़ जाती हैं,
सही बात है। हाँ, ये आपने बहुत सही कहा। हाँ, वो उतना गंभीर रूप लेती ही नहीं है अगर साझा किया जाए तो।
गंभीर रूप नहीं लेती हैं, नहीं तो वो चीजें बिल्डअप होती रहती है, बढ़ती रहती हैं, बढ़ती रहती हैं और एक विकराल रूप धारण कर लेती हैं।
जी हाँ,
ये निश्चित रूप से ये जो रैली है एक मानसिक रूप से एक जकड़न है, उसको तोड़ने का काम करेगा।
जी,
दूसरी बात आपने बहुत गंभीर बताई कि 10 लाख जो मरीज हैं Prostate Cancer के आते हैं, हर साल आते हैं।
हर साल।
ये बहुत बड़ा आंकड़ा है, बहुत बड़ी संख्या है और निश्चित रूप से इसको भी इग्नोर नहीं किया जा सकता है।
जी बिल्कुल।
तो पुरुषों में ये होने वाला Prostate Cancer क्या है और इसके बारे में हम कैसे समाज में जागरूकता ला करके इसके निदान की तरफ एक कदम बढ़ा सकते हैं?
आमतौर पर पुरुषों में प्रौढ़ावस्था के आसपास, खासतौर पे 45 बरस की उम्र के बाद ये ज्यादा देखने में आता है। उसके पहले भी किसी किसी में ये समस्या देखने को आती है, लेकिन जैसे जैसे उम्र बढ़ती है वैसे वैसे इसमें Prostate Cancer होने की संभावना बढ़ने लगती है। प्रोस्टेट ग्लैंड जो होता है वो पुरुष जननांग से संबंधित है और जो अंडाशय होता है उसके अंदर एक छोटी सी ग्रंथि होती है। उस ग्रंथि का आकार कई बार वो धीरे धीरे बढ़ना शुरू होता है, जिससे कि मूत्र विसर्जन में समस्या आना या फिर रुक रुक कर पेशाब आना, कई बार थोड़ी तकलीफ होना, पेशाब के रास्ते में पेशाब करने में तकलीफ होना, ऐसा लगना कि पेशाब हो नहीं पा रहा है या फिर पूरी तरह से जो मूत्र की थैली है वो पूरी तरह से खाली नहीं हो पा रही है, बार बार पेशाब जाने की इच्छा हो रही है। तो अगर इस तरह के लक्षण सामने आते हैं, इस तरह के लक्षण महसूस होते हैं, तो वो एक बार अपने जो भी चिकित्सक हो, मूत्र रोग विशेषज्ञ हो, उनको जरूर से जरूर दिखाना, यूरोलॉजिस्ट को दिखाना जरूरी हो जाता है।
और सबसे बड़ी बात यह है कि ये जो समस्या है, खासकर Prostate Cancer की आप बात कर रहे हैं, इसका निदान किया जा सकता है। ऐसा नहीं है कि ये समस्या जो है बनी रहती है हमेशा के लिए, लाइलाज नहीं है।
इस हाँ, इसका हाँ लाइलाज नहीं है। समय पे अगर इसको इंटरवेन किया जाए, समय पे अगर इसका इलाज हो, तो ये पूर्ण रूप से इसका निदान किया जा सकता है।
चलिए, बहुत अच्छी बात है। डॉक्टर देवेंद्र ओझा जी, बहुत ही एक सोशल कॉज और नोबल कॉज को लेकर के इस रैली का आयोजन किया जा रहा है। अब हम केंद्रित करते हैं रैली के आयोजन के ऊपर। कल ये जो रैली आयोजित की जा रही है, ताकि हमारी जनता भी जाने सागर की कि ये रैली कब आयोजित की जा रही है और कहां से कहां तक इसका पूरा फेरा होना है।
जी। ये रैली कल हम लोग दोपहर के बाद लगभग तीन बजे के करीब हम लोग राजघाट रोड सागर से जितने भी राइडर्स हैं वो इकट्ठा होंगे एक जेंटलमैन के रूप में, और वहां से सारे राइडर्स से एक जेंटलमैन के रूप में हर तरह की सुरक्षा का ध्यान रखते हुए, इसमें हेलमेट पहनना अनिवार्य होता है, ग्लव्स पहनना अनिवार्य होता है, बाकी आपकी जो भी वेशभूषा है वो एक जेंटलमैन की वो रहती है। वहां से हम लोग शुरू होके पथरिया होते हुए, फिर सिरोंजा होके, फिर मकरोनिया चौराहा, फिर बहेरिया, वहां से फिर हाईवे के बाहर बाहर हम लोग पटकुई होते हुए, फिर बाद में मोती नगर साइड से होते हुए हम लोग सिविल लाइन तक आएंगे, शहर के मध्य से होते हुए, और वहां पे पूरी रैली का ये समापन होगा। इसमें लगभग 40 से 50 किलोमीटर की दूरी हम लोग तय करेंगे। तो ये आयोजन जो है ये सागर में कई राइडिंग ग्रुप्स हैं जो कि सक्रिय हैं, तो वो सब भी साथ में आकर इससे एक चूंकि सामाजिक विषय है और सब लोग साथ में आकर एक एकता का परिचय देते हुए ये पूरी रैली का आयोजन कर रहे हैं।
जी, समाज के अलग अलग सेक्शन के अलग अलग धारा के लोग इससे जुड़ेंगे और मोटर बाइक रैली के माध्यम से एक जेंटलमैन की इमेज में एक सभ्य व्यक्ति के इमेज की जो कल्पना की जाती है, छवि की जो कल्पना की जाती है, उसके माध्यम से लोगों के बीच में जाकर के पुरुषों में खासकर मानसिक स्वास्थ्य और Prostate Cancer, जो कि बहुत ज्यादा हद तक ये बीमारी पुरुषों में पाई जाती है और 10 लाख से ज्यादा पेशेंट आप बता रहे हैं कि प्रतिवर्ष जो है सालाना आते रहते हैं।
अलग अलग धारा के लोग हैं। जी, सालाना। जी।
तो ये गंभीर समस्याएं हैं। पुरुषों को खासकर बहुत माना जाता है कि सख्त होते हैं, लेकिन उनका जो एक कोमल पक्ष होता है उसको अक्सर नजरअंदाज कर दिया जाता है।
जी।
तो पुरुष भी अपनी समस्याओं को लेकर के सामने आए और जागरूकता बढ़े, ताकि समस्याओं का सही समय पर चिन्हांकन हो, सही समय पर उन्हें चिन्हित किया जाए और उसका निदान सही समय पे किया जाए। बहुत बहुत शुक्रिया अदा करना चाहते हैं डॉक्टर देवेंद्र ओझा, आपका। समाज के बीच आप एक जागरूकता पैदा करने का प्रयास कर रहे हैं, उसके लिए आपने बहुत एक गंभीर संदेश इस मंच के माध्यम से दिया। बहुत बहुत शुक्रिया आपका।
बहुत बहुत धन्यवाद।